छेतर की ग्राम पंचायट कजरोटी के गाउं पलहावत में रविवार को कपड़ी प्रतियोगीता का आयुजन किया गया प्रतियोगीता में आसपास के कई गाउं की टीमों ने सहभागिता की और अपनी प्रतिभा का प्रदशन किया शुभारम मुक्य अतिती रालोत के ब्रज शेत्र प्रभारी और जिप सदस्य गुड़ु चौधरी ने फीता काट कर किया उन्होंने कहा कि खेल खूद से ना सिर्फ तन्मन स्वस्त रहता है बलकि शाररिक विकास भी काफी तेजी से होता है आज खेल खूद सिर्फ मनुरंजन के सादन ही नहीं बलकि एरियर का भी जरिया बन गए है प्रतियोगिता में पहला मैच आगरा और पहलावत की टीम के बीच हुआ जिसमें आगरा की टीम विजय रही दूसरा मैच बिचपूरी और जंगला की टीम के बीच हुआ जिसमें गाउं जंगला की टीम ने बिचपूरी की टीम को हरा दिया अंतिमेच राया और रामचेला की टीम के मद्य हुआ जिसमें राया की टीम विजय ता रही टूनामेंट का फाइनल में सौमवार को खेला जाएगा विजिता टीम को मुखी अतिती द्वारा 2100 रुपे का नकत पुरसकार और शील्ड दी गई इस मौके पर युवा रलोज नेता दीपू चौदरी स्नेहिलाल आदी मौझूत रहे क्या सच है क्या जूट अब होगा जो सच वही खबर हम से जूड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और देखते रहे हचपियर न्यूज